Hello and welcome back to Abhimanyu Study Centre friends, मेरा नाम अभिमन्यु यादव है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे टाइप्स ऑफ Grammar, मतलब Grammar कितने प्रकार के होते हैं। पहले पार्ट में मैंने फ्रेंड्स आपको बताया है कि Grammar क्या है और इसके टाइप्स क्या होते हैं, और इस इस वीडियो में हम समझेंगे Grammar के टाइप्स को, मतलब हम Grammar के कितने पार्ट होते हैं, कितने प्रकार होते हैं, उन उन सभी प्रकारों को वन बाई वन हम समझेंगे। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें फ्रेंड्स, ये Grammar का सेकंड पार्ट वीडियो है, जिसमें मैंने बता, पहले पार्ट में बताया कि Grammar क्या है, Grammar के कितने प्रकार है, और इस पार्ट में हम समझेंगे फ्रेंड्स Grammar कितने प्रकार के होते हैं, वन बाय वन उन प्रकारों को समझेंगे विथ एग्जाम्पल। ओके फ्रेंड्स, तो हम बिना देर किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे मैंने पहले लिखा फ्रेंड्स, टाइटल के बगल में टाइप्स ऑफ Grammar, मतलब Grammar के प्रकार। ओके फ्रेंड्स, वही मैंने नीचे भी लिखा है Grammar कितने प्रकार के होते हैं, types of types of English grammar in Hindi. Okay friends, अब मैं आपको बताता हूँ Grammar कितने प्रकार के होते हैं। तो फ्रेंड्स, आपकी जानकारी के लिए बता दें, Grammar पांच प्रकार, Grammar पांच प्रकार, Grammar के पांच प्रकार होते हैं। जैसे फ्रेंड्स, पहला है हम लोगों का ऑर्थोग्राफी, मतलब वर्ण विचार। नेक्स्ट है फ्रेंड्स आइटोमोलॉजी, आइटोमोलॉजी में होता है फ्रेंड्स शब्द विचार। और थर्ड है फ्रेंड्स सिंटैक्स, मतलब होता है वाक्य विचार। और फोर्थ है फ्रेंड्स पंचुएशन, मतलब चिन्ह विचार। और पांचवा फ्रेंड्स प्रोसडी, प्रोसडी का मतलब होता है फ्रेंड्स छंद विचार। अब हम समझते हैं फ्रेंड्स ऑर्थोग्राफी क्या है, ऑर्थोग्राफी किसे कहते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो मैं आपको बताता हूँ क्या है फ्रेंड्स ऑर्थोग्राफी। ऑर्थोग्राफी में होता है फ्रेंड्स वर्ण विचार। अब इसको समझते हैं। यह Grammar का वह भाग है जिसके अंतर्गत विभिन्न प्रकार के अंग्रेजी वर्णों का अध्ययन किया जाता है। इस भे इस, इस भेद में स्वर और व्यंजन वर्ग का विशेषकर अध्ययन किया जाता है, जो लेटर्स का रूप रूप लिखने का तरीका आदि को व्यक्त करता है। मतलब इसका फ्रेंड्स जो ऑर्थोग्राफी होता है उसमें हम लेटर्स को जानते हैं। जैसे कि फ्रेंड्स आप सभी जानते हैं कि जो लेटर दो प्रकार के होते हैं, एक वॉवेल एक कॉन्सोनेंट। ओके फ्रेंड्स, आगे मैं आपको बताता हूँ। अब इसको थोड़ा सा फ्रेंड्स English में देख लीजिए क्या लिखा है मैंने। It is a branch of grammar which teaches us about different types of letters. मतलब ये Grammar क्या बताता है कितने प्रकार के लेटर होते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो हम फ्रेंड्स हम कह सकते हैं कि दो प्रकार के लेटर होते हैं, पहला वॉवेल और दूसरा कॉन्सोनेंट। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप जानते हैं कि वॉवेल पांच होते हैं, ए ई आई ओ यू। और फ्रेंड्स हिंदी में हिंदी में ग्यारह होते हैं या ग्यारह या तेरह होते हैं फ्रेंड्स। जैसे फ्रेंड्स कहाँ से होते हैं, अ से लेके आहा तक होते हैं, अ से लेके आहा तक होते हैं फ्रेंड्स। अब हम चलते हैं English में कितने होते हैं लेटर्स, मतलब कॉन्सोनेंट कितने होते हैं। कॉन्सोनेंट फ्रेंड्स पच्चीस होते हैं, बी, बी से लेके जेड तक।
जो बाकी जो फ्रेंड्स इसमें पाँच को छोड़कर जो ए ए ई आई ओ यू होते हैं फ्रेंड्स, वो वॉवेल होते हैं, और बाकी वॉवेल को छोड़ के जो रहते हैं कॉन्सोनेंट होते हैं। और उसी को फ्रेंड्स, और अब हिंदी में हम जानते हैं कि हिंदी में कॉन्सोनेंट कितने होते हैं, मतलब व्यंजन कितने होते हैं। तो फ्रेंड्स क से लेके ज्ञा तक हमारे व्यंजन है। ओके फ्रेंड्स, तो यही है, यही है हम लोग का फ्रेंड्स ऑर्थोग्राफी, मतलब क्या फ्रेंड्स, यही हम लोगों का वर्ण विचार। ओके फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं नेक्स्ट पे, आइटोमोलॉजी पे। आइटोमोलॉजी में होता है फ्रेंड्स शब्द विचार। आइटोमोलॉजी में होता है फ्रेंड्स शब्द विचार। अब हम इसके बारे में समझते हैं फ्रेंड्स क्या है। शब्द विचार Grammar का वह भाग है जिसके अंतर्गत विभिन्न प्रकार के शब्दों का अध्ययन किया जाता है। ओके फ्रेंड्स, इसके माध्यम से शब्दों को कई भागों में विभक्त किया जाता है, मतलब कई भागों में विभक्त किया जा सकता है, जो इसके अलग-अलग रूपों को विस्तृत करता है। अर्थात शब्द विचार के विस्तृत रूप को पार्ट ऑफ स्पीच कहा जाता है। ओके फ्रेंड्स, ये क्या बता रहा है एक बार दोबारा देखिए फ्रेंड्स। शब्द विचार Grammar का वह भाग है जिसके अंतर्गत विभिन्न प्रकार के शब्दों का अध्ययन किया जाता है। इस इसके माध्यम से शब्द को कई भागों में विभक्त किया जा सकता है, जो इस प्रकार जो इसके अलग-अलग रूपों को विस्तृत करता है। अर्थात शब्द विचार के विस्तृत रूप को पार्ट्स ऑफ स्पीच कहते हैं फ्रेंड्स। जो शब्द विचार है उसी को फ्रेंड्स ये कई भागों में, मतलब कई शब्दों में बटा रहता है, उसी को कहते हैं friends part of speech. Okay friends, अब हम आगे चलते हैं। आगे क्या लिखा फ्रेंड्स, English Grammar में शब्द विचार के विस्तृत रूप यानी पार्ट ऑफ स्पीच को प्रमुख आठ वर्गों में विभाजित किया जाता है, जो बनावट एवं प्रयोग के अनुसार व्यवस्थित होते हैं फ्रेंड्स। ओके, अब मैं बताता हूँ वो कौन से आठ पार्ट हैं, मतलब वर्ग है, कौन से आठ वर्ग हैं। फ्रेंड्स आप सभी लोग इससे परिचित होंगे, ये, ये जो वर्ग हैं Grammar के, मतलब फ्रेंड्स में जो शब्द विचार के जो वर्ग हैं, आप इससे सभी लोग परिचित होंगे। जैसे पहला है फ्रेंड्स में क्या है फ्रेंड्स, पहला हम लोगों का पहला है संज्ञा मतलब नाउन, दूसरा, दूसरा है फ्रेंड्स प्रोनाउन मतलब होता है सर्वनाम, तीसरा फ्रेंड्स वर्ब, और चौथा फ्रेंड्स एडजेक्टिव, और पांचवा फ्रेंड्स एडवर्ब मतलब क्रिया विशेषण। और फ्रेंड्स नेक्स्ट है प्रेपोजिशन, प्रेपोजिशन में होता है फ्रेंड्स संबंध सूचक, और नेक्स्ट है फ्रेंड्स कंजक्शन, कंजक्शन में होता है फ्रेंड्स संयोजक। नेक्स्ट है फ्रेंड्स इंटरजेक्शन, इंटरजेक्शन मतलब होता है फ्रेंड्स विस्मयादि बोधक। ओके फ्रेंड्स, और मैं, मैं आपको आपकी जानकारी के लिए बता दूं फ्रेंड्स, अभी मैंने ये इनकी वीडियो नहीं बनाई है पार्ट ऑफ स्पीच की, इसको मैं जब बता दूंगा पढ़ा दूंगा फ्रेंड्स, तब इसको आप वन बाय वन करके पढ़ लीजिएगा इन आठों पार्ट ऑफ स्पीच को। ओके फ्रेंड्स, तो हम आगे बताते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्या है फ्रेंड्स हमारा, हमारा नेक्स्ट है सिंटैक्स। सिंटैक्स में होता है फ्रेंड्स वाक्य विचार। ओके फ्रेंड्स, अब हम समझते हैं कि वाक्य विचार किसे कहते हैं। ओके फ्रेंड्स, देखते हैं। वाक्य विचार English Grammar का वह रूप है जिसके अंतर्गत विभिन्न प्रकार के वाक्यों यानी सेंटेंस का अध्ययन किया जाता है। इस भेद के अनुसार प्रत्येक वाक्य को चार प्रमुख रूप में व्यक्त किया जाता है जो पूर्ण वाक्य के विचार भाग होते हैं। इसमें फ्रेंड्स हम ये मतलब ये सिंटैक्स बताता है कि वाक्य कितने प्रकार के होते हैं, वाक्य किसे कहते हैं। ओके फ्रेंड्स, अब हम जानते हैं वो वाक्य कितने हैं, मतलब वो कितने वाक्य होते हैं सिंटैक्स में, कितने प्रकार के। जैसे फ्रेंड इसमें दिया है, क्या दिया फ्रेंड्स मैंने बताया आपको, affirmative sentence, negative sentence, interrogative, negative interrogative sentence, और फ्रेंड्स साथ ही में है इंटरोगेटिव सेंटेंस। फ्रेंड्स मैंने इस ये वीडियो बनाया है इंटरोगेटिव सेंटेंस में, इंटरोगेटिव सेंटेंस क्या होता है आप उसे पढ़ लीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, अब हम आगे देखते हैं क्या लिखा फ्रेंड्स मैंने। आधुनिक Grammar के अध्ययन में वाक्य विचार को सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के नाम से भी जाना जाता है, जो किसी वाक्य के सब्जेक्ट के नंबर और पर्सन के अनुसार वर्ब का प्रयोग किया जा, जा प्रयोग सिखाता है। अर्थात बताता हूँ फ्रेंड्स, आगे देखिए। अर्थात फ्रेंड्स यदि सब्जेक्ट सिंगुलर हो तो वर्ब, वर्ब भी सिंगुलर प्रयोग किया होगा। सब्जेक्ट या यदि प्लूरल, प्लूरल है या सब्जेक्ट यदि प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल हो, प्रयोग होगा। ओके फ्रेंड्स, अब हम आगे देखते हैं, आगे देखते हैं फ्रेंड्स पंचुएशन क्या होता है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स हमारा पंचुएशन। पंचुएशन में होता है फ्रेंड्स चिन्ह विचार। ओके फ्रेंड्स, हम अब आगे देखते हैं क्या है। चिन्ह विचार अंग्रेजी व्याकरण का वह महत्वपूर्ण भाग है जिसके अंतर्गत विराम चिन्हों का अध्ययन अंग्रेजी वाक्यों को पूर्ण या अर्थवान बनाने के लिए किया जा, किया जाता है। वह चिन्ह विचार कहलाता है। ओके फ्रेंड्स, इसमें जो पंचुएशन है फ्रेंड्स चिन्ह विचार, इसमें हम अलग-अलग पंचुएशन मार्क्स को हम जानते हैं, मतलब चिन्ह विचार को जानते हैं कि कौन-कौन से चिन्ह विचार होते हैं, सेंटेंस के कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं। ओके फ्रेंड्स, अब उसको हम English में देख लेते हैं। It is a branch of grammar which makes us learn about different types of signs and symbols. Okay friends, जो मैंने पहले ही बताया आपको, इसमें कई प्रकार के साइन होते हैं, वही हम जानते हैं। अर्थात वाक्यों को सरल, सटीक एवं भावपूर्ण बनाने के लिए चिन्ह विचार का प्रयोग होता है। नीचे दिए, नीचे कुछ चिन्ह विचार के उदाहरण दिए हैं जिसे देख आप संदेह क्लियर हो, हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, बताते हैं फ्रेंड्स कौन कौन से वो साइन हैं। जैसा फ्रेंड्स पहला है, पहला क्या है फ्रेंड्स हमारा पूर्ण विराम, मतलब होता है फ्रेंड्स फुल स्टॉप। नेक्स्ट है फ्रेंड्स हमारा इंट्रोगेशन, इंट्रोगेशन मीन्स होता है फ्रेंड्स प्रश्नवाचक चिन्ह। नेक्स्ट है फ्रेंड्स हमारा अल्प विराम, कॉमा। कॉलन मीन्स होता है फ्रेंड्स अपूर्ण विराम। और नेक्स्ट है फ्रेंड्स हमारा सेमी कॉलन, मतलब अर्ध विराम। क्या नेक्स्ट है फ्रेंड्स हमारा एक्सक्लेमेशन मार्क, एक्सक्लेमेशन मार्क का मतलब होता है फ्रेंड्स विस्मयादि बोधक चिन्ह। कॉल कोला क्या है फ्रेंड्स हमारा नेक्स्ट कोलान चिन्ह, मतलब क्या है friends colon dash, colon dash का मतलब होता है फ्रेंड्स विवरण चिन्ह। ओके फ्रेंड्स, हम अब आगे देखते हैं फ्रेंड्स हमारा क्या है, कौन सा चिन्ह है। आगे हमारा फ्रेंड्स ब्रैकेट्स, ब्रैकेट में होता है फ्रेंड्स कोष्टक। देखिए फ्रेंड्स आगे आप देख रहे होंगे आपकी स्क्रीन पर है फ्रेंड्स, ये जो भी चिन्ह है आपको ध्यान से इसको देखिए और समझ लीजिए और याद कर लीजिए, क्योंकि हम जब भी कोई पैराग्राफ या सेंटेंस लिखते हैं तो हमको इनकी ज़रूरत होती है। अगर हम इनका यूज़ नहीं करते तो हमारे, हमारे जो शब्द है, हमारे जो सेंटेंस है उसका फुल अर्थ नहीं निकलता है और उसको गलत भी माना जाता है अगर यदि ये सब चिन्ह नहीं लगे रहते हैं जहाँ पर इसकी ज़रूरत है। ओके फ्रेंड्स, अब हम नेक्स्ट समझते हैं फ्रेंड्स प्रोसिडी। प्रोसिडी किसे कहते हैं? ओके फ्रेंड्स, अब, अब मैं बताता हूँ आपको। फ्रेंड्स प्रोसिडी को हिंदी में मतलब प्रोसिडी को हिंदी में कहते हैं फ्रेंड्स छंद विचार। क्या कहते हैं फ्रेंड्स? प्रोसिडी को हिंदी में कहते हैं फ्रेंड्स इसको छंद विचार। अब हम इसके बारे में जानते हैं, इसको या क्या कहते हैं, इसका डेफिनेशन क्या है। जैसा फ्रेंड्स हमारा छंद विचार English Grammar का वह महत्वपूर्ण भेद है जिसके अंतर्गत अंग्रेजी भाषा में अंकित रस, अलंकार, दोहा, चौपाई, छंद इत्यादि का अध्ययन करते हैं फ्रेंड्स। तो इसमें ये बताया गया फ्रेंड्स कि हम जो प्रोसडी होता है छंद विचार, इसमें हम रस, अलंकार, दोहा, चौपाई इत्यादि का अध्ययन करते हैं। ओके फ्रेंड्स, आगे हम देखते हैं मैंने क्या बताया है। Grammar में इसका अध्ययन सबसे महत्वपूर्ण है क्योंकि इसकी लिखावट स्पेशल कैटेगरी में होती है, जिसे समझना थोड़ा कठिन अवश्य होता है, लेकिन अध्ययन के पश्चात ये बिल्कुल सरल और अर्थवान हो जाता है फ्रेंड्स। ये बता रहा है फ्रेंड्स, इसको समझना थोड़ा सा कठिन होता है क्योंकि जो है इसके क्या बोलते हैं, जो रस हुए, अलंकार हुए, जिसके एग्जाम्पल होते हैं, थोड़ा समझना सभी लोगों के लिए मुश्किल होता है। जो लोग समझ लेते हैं उनके लिए बहुत ही आसान हो जाता है, बहुत ही अच्छा रहता है। ओके फ्रेंड्स, अब हम दूसरे शब्दों में समझते हैं थोड़ा सा फ्रेंड्स। क्या है फ्रेंड्स हमारा, इट इज़ क्या है friends, it is a branch of grammar which makes us learn different types of poetry. It is also called the science of poetry. Okay friends, इसमें फ्रेंड्स वही बताया गया है कि जो हम लोग इसमें क्या बोलते हैं, वही रस, अलंकार, ये सब चीज़ें पढ़ते हैं। ये ब्रांच ऑफ Grammar इसमें इस ये जो ये Grammar है फ्रेंड्स, जो प्रोसडी Grammar है, इसमें यही सब चीज़ें आती हैं, रस, दोहा, अलंकार, इसी सब चीज़ के बारे में हम पढ़ते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो वही बताया गया है दूसरे शब्दों में, it is a it is a branch of grammar which make us learn about different types of poetry. It is a it is also called the science of poetry. मतलब फ्रेंड्स इसमें हम लोग यही इसमें पोएट्री मतलब जानते हैं फ्रेंड्स, पोएट्री कितने प्रकार की होती है, इसमें पोएट्री वगैरह लिखा जाता है, बताया जाता है। जैसे कुछ इसके एग्जाम्पल है फ्रेंड्स, जैसे आप देख रहे होंगे राइम, तुकबंदी, ओड में होता है फ्रेंड्स शोक गीत, बैलेड में होता है फ्रेंड्स प्रेम गीत, और क्या फ्रेंड्स डेरगी, डेरगी, एलजी मतलब शोक गीत आदि। तो फ्रेंड्स हम, हमने आज जाना कि टाइप्स ऑफ Grammar क्या होते हैं। और जैसा कि मैंने फ्रेंड्स आपको पहले पार्ट में बताया कि Grammar क्या है, Grammar कितने प्रकार के होते हैं, और इस पार्ट में मैंने बताया फ्रेंड्स कि Grammar कितने प्रकार के होते हैं और वन बाई वन मैंने एक्सप्लेनेशन किया है। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स ये वीडियो यहीं तक थी। अगर वीडियो अच्छी लगती है वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watch, till then bye, next video. Okay friends.